ये काफिला निकला है नर्सिंगपूर के गाडरवाडा से और ये काफिला जा रहा है भोपाल के कॉंग्रेस आफिस। ये काफिला वीजेपी के बागी नेता गौतम पटेल अपने समर्थकों के साथ लेकर निकले हैं। और भोपाल पहुचकर कमलनाथ की मौजूदगी में कॉंग्रेस की सदस्ता ले रहे हैं। इस दौरान गौतम पटेल ने बीजेपी को पानी पी-पी कर कोसा और दावा किया कि इस बार गाडरवाडा से बीजेपी प्रत्याशी राव उदेप्रताप सिंग बुरी तरह से हारेंगे। आपको बता दें कि बीजेपी ने सांसद राव उदेप्रताप सिंग को गाडरवाडा से अपना उमिद्वार बनाया है। हाला कि यहां से गौतम पटेल टिकेट की दावेदारी कर रहे थे। लेकिन जब से उनका टिकेट कटा तभी से वो नाराज चल रहे थे। पिलहाल कॉंग्रेस ने गाडरवाडा से अभी टिकेट होल्ड पर रखा है। माना जा रहा है कि गौतम पटेल को कांग्रेस टिकेट दे सकती है। नर्स्तिंग्पूर से अनुच ममार की रिपोर्ट, MP तक।